साप जहरीले और चानलेवा जीवों में से एक होता है एक जहरीले साप के डसने से किसी की भी पल भर में चान जा सकती है साप का जहर खून में मिलते ही बहुत तेजी से पूरे शरीर में फैलता है इनी जहरीले सापों में से एक होता है किंग कोबरा भारसाहित कई देशों में पाय जाने वाले किंग कोब्रा का जहर किसी को भी मौत की नीन सुला सकता है आईए आपको बताते हैं किंग कोब्रा से जुड़े रोचक तर्थ जिनके बारे में शायद आपने कभी नहीं सुना होगा एक वयस किंग कोब्रा की लंबाई 6 मीटर तक हो सकती है कोब्रा अतना जहरीला होता है कि अगर किसी हाथी को काट ले तो उसकी भी जान जा सकती है कोब्रा एक अचा शिकारी है जो दूसरे जानवरों के अलावा दूसरे सांपों को भी अपना शिकार बना लेता है चाहे वो जहरीले हो या नहीं कोबरा पाइथन और दूसरे कोबरा सापों को भी अपना निवाला बना सकता है Austin किंग कोबरा साप का जीवन काल 20 साल का होता है किंग कोबरा साप की गलौती ऐसी प्रजाती है जो अपने रहने के लिए घोसले बनाते हैं और उन ही में अंडे देते हैं और उन अंडों की खोद रक्षा करते हैं कोबरा को जितना जहर उगलना है ये वह खुद ही तै करते हैं इसी कारण जरूरी नहीं कि हर किंग कोबरा काटते समय जहर उगले कई बार वो बिना जहर दिये भी काट लेता है कोबरा सांपों की एक ऐसी प्रजाती है जो अपनी कुल लंबाई के एक तिहाई हिस्से तक सीधे खड़े होने में सक्षम होते हैं दूसरे सांपों की तरह कोबरा भी पानी में बड़ी आसानी से और तेज रफतार तैर सकते हैं इसी वज़े से कोब्रा सांप अक्सर तालाब जील और पानी वाली जिगों पर पाय जाते हैं। किंग कोब्रा कई महीनों तक बिना खाना खाये रह सकते हैं। कि कोब्रा वार करते समय जहर उगलता है और अगर इनका जहर आखों में चला जाए और समय पर सही लाज ना हो तो व्यक्ति अंदा भी हो सकता है कोब्रा साप की शारीरिक संरचना इस तरह की होती है कि वो तापमान में होने वाले छोटे छोटे परिवर्दन को भी आसानी से महसूस कर लेते हैं भारत में कोब्रा साप को मारना गयर कानूनी है और ऐसा करने पर 6 साल की जेल हो सकती है कोब्रा साप अपने जहर को थूक के रूप में अपनी आधी लंबाई यितनी दूरी तक फेकने में सक्षम होते हैं कोब्रा साप सिर्फ धर्ती पर होने वाली धोनी तरंगों और कमपन को ही महसूस कर सकते हैं हवा में होने वाली धोनी तरंगों को मैसूस करने में कोब्रा सांप असमर्थ होते हैं। किंग कोब्रा पियर पर चणने में माहिर होता है। कोब्रा सांप के कान नहीं होते, ये सिर्फ चीजों की आहट और कमपन से ही पता लगाता है। कोबरा साब के काट लेने पर होने वाले लाज में एंटी वैनिन नामक दवा इस्तिमाल की जाती है और ये दवा कोबरा के जहर से ही तयार की जाती है किंग कोबरा की आँखें इतनी तेज होती हैं कि वो अपने शिकार को इंक्यानवे मीटर दूर से भी आसानी से देख सकता है अब तक सबसे भारी कोबरा 12.7 किलोग्राम वजनी था जिसे नियुयार्क के जुलाजिकल पार्क में रखा गया था इतना जहरीला होने के बावजूद भी नेवले पर किंग कोबरा के काटने का कोई असर नहीं होता यही वज़य है कि नेवला कोबरा को आसानी से मार गिराता है एक बार काट लेने में किंग कोबरा साप इतना जहर उगलता है जिससे करीब 20 लोग या एक बड़े हाथी की मौत हो सकती है अगर किसी इंसान को किंग कोबरा काट ले और तुरंद उसका सही लाज ना हो तो अगले 30 मिनट के अंदर उस व्यक्ति की मौत हो सकती है